नेक्स्ट कोशन हे गया है हेट लिख्यां विचों केडा बिजलाई चुम्ब की तरंग दे समान्द विच गल्थ हे गया है चार ओप्षन ने फर्स दिता है ए तरंग खला विच चल सक दिया ने बिल्कुल सही दिता है जी सेकेंड हे गया है ए तरंग खला विच नहीं चल सक यां बिल्कुल गल्द थर्ड ओप्शन देता है ए तरंग प्रकास दी चाल नाल गती कर दी है बिल्कुल सही ते फूर्थ देता है तापी विक्रण इस देख उदारने ए वी बिल्कुल सही है ते इस कोशन दा अपना कोरेक्ट आंसर हो जाएगा ओप्शन नमबर बी कमपन कर रहे कर अपने मद स्तानतों जिनना ज्यादा विस्तापन कर दा है उसनों तरंग दा डेश के हाजन दा है अजी उसनों तरंग दा की के हाजन दा है आयाम यानिकी एपलिट्यूड किसे माध्यम देख कर एक सेगेंड विज जिनने कमपन कर दा है उसनों की के हाजन दा अवर्ति यान की फ्रिक्वेंसी जदों कोई कर्ण अपना एक कंपन पूरा कर्ण लई जिनना समाल लेंदा अवर्त काल ओप्शन डी है जड़ा अपना क्रेक्ट हो जावेगा हेट लिख्यां विचों केडा पोतिक राशी दे अपना क्रेक्ट हो जावेगा उप्शन फर्स्ट जड़ा क्रेक्ट हो जावेगा नेकस्ट कॉशन हेगा है हेट लिख्यां विचों किसनु माध्यम दी जूर्त हुनदी है چार ओप्शन देती हो ने फर्स्ट गा यांत्रिक तरंग सेकिन देताः जी बिजलाई चुम्ब की तरंग थड़ हे गा है अय यांत्रिक तरंग ते 4 दिता है रोशनी त्रंग त्रंगां दो तरह दी हुंदी हाने यांत्रिक ते आयांत्रिक त्रंग यांत्रिक नू केंदे ने mechanical wave ते आयांत्रिक नू केंदे ने non-mechanical wave ते होंदा second name की हैगा जी visualize jump की त्रंग या फिर electromagnetic wave माध्यम दी जूर्थ किन हुंदी है यांत्रिक त्रंग नू येस question दा अपना first option दिटा correct हो जावेगा ते option दीट दिता है रोशनी त्रंग एक example दिती होई है यांत्रिक त्रंग दी next question वाल चाल दे हैं हेट लिखें विचों किसनू माध्यम दी जुरूरत हुंदी है हांजी किनू हुंदी है option number D हो जावेगा तुनी त्रंग जदो माध्यम दे कणा दे कमपन दी दिशा त्रंग दी गती दे दिशावल होई ता उसनू डैश के हाजानदा है जदो माध्यम दे कणा दे कमपन दी दिशाद तरंग दी गती दे दिशावलोवे ता उनुक की के हजान्दा जी केड़ी तरंग हुन दियाओ लोंगी ट्यूडनल तरंग ओप्शन B है जड़ा कोरेक्ट हो जावेगा नेक्स्ट कोशन हैगा है जदो माध्यम दे कण तरंग चलन दी गती दे दिशाद दे लंबात्मक कमपन कर दे होन अजई तरंग नूँ डेश केहा जान्दा है ता अजई तरंग नूँ की केहा जान्दा जी ट्रांसवर्स तरंग ओप्शन A है जड़ा पना कोरेक्ट हो जावेगा नेक्स्ट कोशन दीता है ट्रांसवर्स तरंगां हेट लिख्यां विचों केडे माध्यां विच नहीं चल सक दिया जी ट्रांसवर्स तरंगां केडे माध्यां विच नहीं चल सक दिया ता गैंस विच नहीं चल सक दिया option c ये जड़ा पना correct हो जावेगा next question दिता हुए transverse त्रंगान dash अते dash दे रूप इच चल दिया हान इस question दा जड़ा option तुस्सी सही कर लेना c crest ते ये लिख लेना जी truck crest ते truck option c ये जड़ा पना correct हो जावेगा next question वाल चल दिया next question दिता है दो लगातार crest जा ट्रफ दे विचकार दी दूरी नू की के हाजान दा है तो इननू के हाजान जी truck लंबाई wavelength option d ये जड़ा पना correct हो जावेगा next question आगा जी longitudinal त्रंगां dash ते dash दे रूप ज़ चल दिया हान option b है जड़ा पना correct हो जावेगा नपीड़न ते विरलन दे रूप ज़ चल दिया हान 8 लिख्यां विच्चों माद्यम दे केड़े जगां ते दबाते कनता ज्यादा हो ज़ दिया हाजी केड़े पॉइंट ते हो ज़ दिया है नपीड़न ते option c है जड़ा पना correct हो जावेगा next question है गा है 8 लिख्यां विच्चों माद्यम दे केड़े जगां ते दबाते कनता काट हो ज़ दिया हाजी केड़े था ते काट हो ज़ दिया ता option d है जड़ा पना correct हो जावेगा विरलन 8 लिख्यां विच्चों केड़ी longitudinal तरंग दी उदारन नहीं है जी हेड लिख्यां विच्चों केड़ी longitudinal तरंग दी उदार नहीं है चार option है फर्स्ट है गा है तुनी तरंग सेकन दीता है सपरिंग तो उत्पन तरंग थर्ड है पुचाल तरंग ते फोर्थ है जी किच्ची होई रसी विच उत्पन तरंग बेस्ट हंडर्ड एमसी क्योग ए फिजिक्स दा बहुत ही महत्पून चैप्टर हे गा है एनना सो एमसी क्योग विच आपान चैप्टर नो कंप्लीट करांगे ते जेकर तुसी किसे भी तरह दे कॉंपिटिशन एक्जाम दी त्यारी कर रहे हो जिस विच जर्नल साइंस पुछी जान दी है ता ए विडियो तो अडेलाई बहुत ही हल्फूल होवेगी तुसी एस विडियो नो वेख सकते हो हाँ जी आज दी वीडियो नो वेखन तो पहला तुसी साउंड चैप्टर दे कॉंसेप्ट दी वीडियो नो जरूर वेखना जी ता जो तुसी एस वीडियो विचले सो एमसी कियो नो असाने नाल हल कर सको साउंड चेप्टर दी, कॉंसेप्ट दी वीडियो एस वीडियो दे डिस्क्रिप्शन बॉक्स जे तो नो मिल जेगी ओथो जा कि तुसी वेख सकते हो हांजी आज दी वीडियो काफी हेलफुल होन वाली है इसलिए मैं उमीद करागा कि तुसी वीडियो नो पूरी ते त्यानल वेख होंगे हांजी नेक्स्ट कोशन की हेलगा त्रंग दी चाल यानि विलोस्टी बराबर होन दी आवर्थी यते त्रंग लंबाई दे मुल्टिप्लाई दे यानि की विलोस्टी इस एक्वल टू फ्रिक्वेंसी इंटू लेंडा लेंडा होन दा जी वेवलेंद जिन्नु के अंदने त्रंग लंबाई एसकोशन दा कोरेक्ट आंसर हो जावेगा option नंबर first त्रंग लंबाई नेक्स्ट कोशन वाल चलते हैं किसी त्रंग दी आवरती दित्ती होई है जी दो किलो हर्ट्स आते उस दी त्रंग लंबाई 35 सेंटिमीटर है त्रंग दी चाल की नहीं होवेगी यानि कि अपाँ विलोस्टी कटने विलोस्टी दा फोर्मूला की होंदा है फ्रिक्वेंसी इंटू लेंबडा अजी दो हैं आपने कोल दित्ते हो ने ते option विच आपने कोल अंसर केंदे विचे दितता होया है मीटर पर सेकेंड विचे ता अपायना नों भी मीटर पर सेकेंड विचे भी चेंज करांगे ता दो दिनाल हजार दी मल्टिप्लाई इंटू 35 दिनाल सो दी मल्टिप्लाई जदो अपायना नों कटांगे ता ए आजेग जी 700 मीटर पर सेकेंड है ओप्षुन D है जञीड आपना खुरेक्ट हो जावेगा। ओप्ष्ण C है है जञीड आपना कोरेक्ट हो जावेगा। मनूख विच तुनी उसदे डियाश कंपन होन कारण पैदा होंदीये। वेरी वेरी इंपोर्टन्ट कोशण हैका जी। मनुक विच तुनिय उस दे स्वर्थ अंतर दे वाइवरेशन देनाल पैदा हुन दिये अजी वोकल कोड दे वाइवरेशन देनाल यडी मनुक विच तुनिय जडी उत्पन हुन दिये option C है जड़ा correct हो जावेगा असल विच तुनी दे संचालन विच किस दा संचालन होंदा है एक कोशन वी वेरी वेरी इंपोर्टन हेगा जी किस दा संचालन होंदा है हल चल दा ओप्षन बी है जड़ा अपना कोरेक्ट हो जावेगा यानि की वाइबरेशन दा जड़ा संचालन होंदा है हेट लिख्यां विचों केड़ा तुनी दे समान्द विची गल्थ है चार ओप्षन है फर्स दिता है एक तरंग है बिल्कुल सही है सेकर्ड दिता है एक यांतरिक तरंग है बिल्कुल सही थर्ड ओप्षन है एक लोंगिटूटनल तरंग है बिल्कुल सही ते फोर दिता है ए कला यानि की वेक्यों विची चल सकते हैं ए गलत दिता है तो एस कोशन द आपना डी ओप्षन अजड़ा कुरेक्ट हो जावेगा नेक्स्ट कोशन दिता है जी तुनी त्रंगां दे दो लगातार निपीडन जा विरलन दे विचकार दी दूरी नू कीके हाज़न दे जी तुनी त्रंग दे दो लगातार निपीडन जा विरलन दे विचकार दी दूरी नू आपकीके निया त्रंग लंबाई यानि की वेवलेट ओप्षन फर्स्ट है जड़ा कुरेक्ट हो जावेगा neat question दे गए कमपन जिननी तेजी नाल होँएगा ओधी frequency यानी की आवर्ती ओणिंहिं ही डैश नाल होँएगी की होएगी ज्यादा जिननी ज़्यादा कमपन होवेगा जिननी ज़्यादा वाइबरेशन होवेगी इस तरह तियों दी फ्रिक्वेंसी भी उननी ज़्यादा होवेगी तो option B है जड़ा correct हो जावेगा जी next question है तुनी दा तिखा पन याने की पिच किस उते निर्बर कर दी है तो नी दा तिखा पन किन दी उते निर्बर कर दा जी फ्रिक्वेंसी दी उते option C है जड़ा correct हो जावेगा अवरती हाजी next question है तुनी दी अवरती याने की फ्रिक्वेंसी दे वद नाल उस दा तिखा पन भी डेश हुन दा तिक्खापन की होएगा वदेगा option first अजड़ा अपना correct हो जावेगा नेक्स्ट कोशन हेगा है तुनिदा ओ लच्चन जिदे कार्ण तुनिनू पतली जा मोटी कहा जान्दा है तुनिदा जिस्टे कार्ण तुनि जड़ी पतली जा मोटी हो जान्दी है केडा गुण हेगा वदेगा option Numbar B तिक्खापन फिस्ट सिदे किसे मादय विछ जयादा तो जयादा विस्टा पनो तुनिदा की कहा जान्दा है आयाम. एस तरह मद पौंट तो मोर्ष मॉर्ष नताँतों जनना जादा विस्टापन करें अन्हुआ अपकी के ने उपपर जान निचे. तो अन्हों आपकी के ने अयाम यानिकी एम्पलीटूड. तुणि दी प्रबलता यानिकी इंटेंस्टी किस उते निर्बर कर दिये तुनों दी प्रबलता हुं दिये इंटेस्टी हुं दिये कें दे उते निर्बर कर दिये आयाम दे हुते option फर्स्ट जड़ा प्लांख ग्रेक्ट हो जावेगा amplitude उते निर्बर कर दिये next question है किसे बिंदू दे तुनी दी प्रबलता यानि की उच्चापन किस उते निर्बर नहीं करदा चार ओप्शन ने फर्स्ट गाई आयाम, सेकन दीता है सुरोत तों दूरी थर्ड दीता है माध्यम दी कंटा, ते फोर्थ गाई अवर्थी अजी किन दी उते निर्बर नहीं करदा, ता एक फ्रिक्वेंसी दे उते निर्बर नहीं करदा ओप्शन डी है जड़ा अपना, कोरेक्ट हो जावेगा जेकर तुनी ए दी उर्जात, तुनी बी दी उर्जातों ज्यादा है तां किस दी प्रबलता यानि कि इंटेंस्टी ज्यादा होवेगी अजी किस दी इंटेंस्टी ज्यादा होवेगी option first जड़ा पना correct हो जावेगा तुनी A दी तुनी दी प्रबलता नू किस वीच माप पया जान्द है very very important question है गा जी तुनि दी इंटेंस्टी नूके ने वीचे मा पेया जानता है Decible वीचे Option बी है जड़ा पना Correct हो जावेगा Next question है सदार्ण गलब बात लई तुनि दी ती बुरता किन्नी हुन्दी है सदार्ण गलब बात लई ता एसता Correct answer हो जावेगा Option first ती तों लेके 40 decibels नेक्स्ट कोशन ने कहा है डैशट decibel तों ज्यादा तोनी मनुखनूं पागल कर सकती है जी S कोशन दा Correctarning सुरू हो जाएगा Option numéro C 150 decibels तों ज्यादा तोनी मनुखनूं जड़ी पागल कर सकती है तुनि देश रोत तो दूर जानान इस दा आयााम कट जान्दा थे प्रबलत यानि कि उच्चापन भी काट जान्दा है ओप्शन फरस्ट जिड़ापना कुरेक्ट हो जावेगा तुनि देश रोत जिस तो जिस तो से एक समान आवरती थे आयाम वाली दो तुनिया विचकार अंतरपता कर सकते हैं वेरी वेरी इंपोर्टन कोशन है गया है फिर तो रिपीट कर देना कि तुनिय दी ओ विशेशता जिस तों से एक समान आवरती जिवें अपन दो चीज़ां लेती हैं ते एक अपन हर्मोनियम लिता है दोँआँ दी फ्रिक्वेंसी भी सेम करती ते दोँआँ दा अम्पलिटूड भी अपन सेम करता है फिर भी आपन उपता चल जानदा है कि आ तबला आएगा ते आ हर्मोनियम दा साउंड लेगा वो किस देकार होंदा जी क्वाल्टी ओफ साउंड देकार यानि कि गुंटा देकार option B है जड़ा अपना correct हो जावेगा next question है dash which पिंटा देकार नहीं असी अपने दोस्ता दिया अवाज जानों पैचान सकते है वोई question फिर तो repeat होगा जी किस देकार ने गुंटा देकार option B है जड़ा अपना correct हो जावेगा next एक आवर्ती वाली तुने नो की किया जानदा है यानि कि एक single आवर्ती वाली तुने नो की किया जानदा है तो ऐसनो किया जानदा जी तुन यानि कि टून आपके सकते हैं बहुत सारी अवर्ती यान दे मिश्रा नाल उत्पन तुने नो की किया जानदा है हाजी जदो बहुत सारी यान फ्रिक्रेंसी मेक्स होके एक तुने उत्पन कर दिया उन्हों आपके केनने है उन्हों आपकेनने है जी स्वर option first जड़ा अपना कोरेक्ट हो जावेगा तो ने दा ओल अच्चन जड़ा उच्चापन ते तिखापन नो करमवार निदार्त करता है जिमें उच्चापन के देकार होंदा जी ए होंदा जी आयाम देकार ते तिखापन के देकार होंदा है ए होंदा आवर्ती देकार उच्छा पन होंदा जी Amplitude देकार ते दिखा पन होंदा जी Frequency देकार तो एस कोशन दा बी ओप्षन आज़ेड आपना Correct हो जावेगा किसे इकाई खेतरफल विचों एक सेकेंड विच लंगण वाली तोनी उर्जानू तोनी दी डैश के हजन्द है फिर तो एकाई खेतरफल विचों एक सेकेंड विचों लंगण वाली तोनी उर्जानू तोनी दा डैश के हजन्द है की के हजन्द है आवर्ती यानिकी Frequency के हजन्द है तोनी तिबर्ता यानिकी Intensity दा SI मात्रक की है गया वाठ पर मीटर Square, option D है जी अपना क्रेक्ट हो जावेगा टैश तोनी लिख करना दी स्वेदनलन माप है यह इघल के डैश कोषन दा क्रेक्ट वा जावेगा, option नंबर D प्राभदता यानिकी उच्छा पनद नेक्स्ट कोशन है गाए जीरो डिगरी सेल्सियस ते तुन्य दी चाल किन्य हुन दिया जी जीरो डिगरी सेल्सियस ते तुन्य दी चाल किन्य हुन दिया तैंसो इकत्ती जां तैंसो बत्ती मीटर पर सेक्ड माध्यम दे तापमान वद दे नाल तुनिय दी चाल की असर होंदा जि ओवी वद जावीगा तो उप्शन फर्स्ट है जड़ा अपना कोरेक्ट हो जावेगा हेट लिखें विचों तुनिदी चाल किस उते निर्वर कर दिये फस्ट दिता है माध्यम दी कंटा सेकेंड दिता है माध्यम दा ताप्मान थर्ड देगा माध्यम विच लिए नमी तैना तिनना तिन निर्वर कर दिया ओप्शन डी है जड़ा अपना कोरेक्ट हो जावेगा उट्ते दसे सारे माध्यम दे वेग दी दिशा विच तुनिदी चाल डेस जावेगा जिस माध्यम दा वेग होवेगा उसे दिशा विच तो निदी चली चाल हुएगी ओ की जान दिया जी वद जान दिया option first जड़ा correct हो जावेगा this question दा option first जड़ा अपना correct जावेगा माध्यम दे वेग दी दिशा विच तो निदी चाल की हो जान दिया जी वद जान दिया मतलब उसे दिशा विच माधियम दा वेग ही गया ते उसे दिशा विच आपां साउंड पास कर रहे हैं ता एस दी विच की है साउंड दी जड़ी स्पीड आउ वाद जेगी नेक्स्ट कोशन वाल चलते हैं जेकर M गैंस दा अणू पार है ते V तुने दी चाल है था हेट लिके मेंचे केड़ा सही होवेगा ता ए रिलेशन तुसे याद करना जी वी डारेक्टली परपोर्शनल एक बटा अंडर रूड चे M तो इस कोशन दा अपना जड़ा क्रेक्ट आउसर हो जावेगा ओप्शन नमबर D नेक्स्ट कोशन है तुने दी चाल सब्तों ज्यादा हुंदी है है थूस वीच ओप्शन फरस्ट जड़ा क्रेक्ट हो जावेगा जढ़ों तोनी एक माध्यम थों दुझे माध्यम वीज जानती है था हेट लिख्यां विचों किस दा परिवर्थन नहीं होंदा अजी केसदा परिवर्तन नी होंदा चार ओप्शन ने चाल सेकने ते तरंग लबाई थाड़ेगा जी आवर्ती ते फूर्त नी होंदा फ्रिक्वेंसी दा ओप्शन सी है जड़ा अपना कोरेक्ट हो जावेगा आवर्ती हेट लिकें विचों तुनी दी चाल सब तो ज्यादा किस विच होवेगी चार उप्शन है स्टील विच हवा विच खला विच यानि वेक्यों विच थे फूर्थ या पाणी विच सब तो ज्यादा होवेगी स्टील विच option first एज़ा correct हो जावेगा 8 लिखे हैं विचों केड़ा supersonic चाल नाल चलता है 4 option एज फर्स एगा बंदूक दी गोली second एगा जेट वाईउ यान third एगा जी A थे B दो है ते 4 एगा इनना विचों कोई ने ते इसक दा correct आज़ा जावेगा option number C बंदूक दी गोली ते जेट वाईउ यान supersonic जड़ी चाल नाल चल देने सानू गूँज किस दे कारण सुनाई देन दे very very important question है जी सानू गूँज जड़ी किन दे कारण सुनाई देन दे ते एक कारण होंदा जी प्रवर्त नदा option first एज़ा correct हो जावेगा मनुखी कान ते तुनी दा असर किने समय तक रहेंदा है very very important question है जी किने समय तक रहेंदा है एक बटा 10 सेकंड तक साड़ी कान ते तुनी दा असर जड़ा एक बटा 10 सेकंड तक रहेंदा है yes question तक जड़ा correct answer हो जावेगा option number C 0.1 second first परती तुनी सुनन लई मूल तुनी ते प्रवर्ती तुनी देविचकार कटो कट किने समय ता अंतराल होना जड़ा होने आपां पड़ा की साड़ी कान ते तुनी दा असर रहेंदा जी एक बटा 10 सेकंड त जेकर आपां एक बटा 10 सेकंड होन तो प्रवर्ती तुनी देविचकार कटो कट किने दूरी होने चाहेदी हाँ जी किने दूरी होने चाहेदी है स्तारा पॉइंट दो मीटर स्तारा पॉइंट दो मीटर एसकोशन दा फर्स्ट ओप्शन जड़ा कोरेक्ट हो जावेगा जी नेक्स्ट कोशन वाल चलते हैं कोई परती तुनी 10 सेकंड बाद सुनाई दिन दिया जदों तुनी दिचाल 302 मीटर पर सेकंड होए ता सुरोत ते प्रवर्तक स्ताय दे विचकार दूरी किन्नी होएगी कोई व्यक्ती खड़ा जिमें थे ते प्रवर्तक स्ताय गी है उनना विचकार जड़े इननों साउंड जड़े 10 सेकंड बाद सुनाई दिन दिया ते जड़े चाल दिती होई ये साउंड दी वो ही तेंसो प्याणी मीटर पर सेकंड अपपा की करना है विचकार ली डिस्टेंस जड़ा पर पकड़े पहलना साउंड जावेगा ता की होचीगा जड़े डिस्टेंस होचीगा d1 ते बापस हावेगे तना distance होजिके da d2 तो चाल दा formula के लिए डाजी? čAL बराबर दूरी बटा समा, दूरी double होजेगी तब की करने है, दूरी करने है, दूरी side चे आज़ेगी, चाल इनन 2 क्यों होजेगा समा, ति बटे स्ट्य-छे जद्ध इस इस कोशन दा अपकना न्यक्स्ट कोशन रोकुप तद बार बार परवर्तन की कहुन दा है फ्रवांटों बेरे ऐबकन आके पर्ति क्रीया वेरिवेरी इंपॉर्ट्ट सब्सक्राइब कर देगा जी रिवर्ब्रेशन नो केंदेने डैश नो कट करन लई सबापवन दियां छत्ता थे दिवारां थे तोने दे अव शोषक पदार थे जिवें फाइबर बोड खुर्त रे प्लास्टर जां पर्दे लगा जांदे हैं जी किनू कट करन रही आपां ज यह सबापवन वीचे या फिर स्नेमा करां वीचे दिवारां थे फाइबर बोड खुर्त रे प्लास्टर थे पर्दे लगाने हां एक नो कट कर दे जी रिवर्ब्रेशन नो ओप्शन बी है जड़ा पना कोरेक्ट हो जावेगा नेक्स्ट कोशन है गया स्टेटो स्कोप वि जड़ा पना कोरेक्ट हो जावेगा हंजी नेक्स्ट कोशन देता है तोनी दे मल्टीपल रिफ्लेक्शन दे उप्योग लई फर्स्ट ओप्शन देता है संगीत यंतर नो विशेश प्रकार नाल डिजाइन किता जावेगा बिल्कुल स्टेक्ड देता है सिनेमा कर सबापव अधि दियां छत्ता नो वक्राकार याने कि टेपर बनाया जाए जाए बिल्कुल स्टेक्ड इगा स्टेतोस्कोप नो खास प्रकार नाल बनाया जाए बिल्कुल स्टेक्ड इस कोशन दा जड़ा कोरेक्ट आंसर हो जावेगा ओप्शन नमबर डी उत्ते दसे सारे समुंदर दी दुगाई हवाई जादी उचाई अते दूर स्टित पहाडां दी दूरी दा पता लगोन लई तोनी दे केड़े गुन दा उपयोग किता जान दा वेरी वेरी इंपोर्टन कोशन है गा जी किस दा उपयोग किता जान दा पर ती तोनी दा जाने कि गुंज दा इकको दापां उप्योर कर देयां नेक्स्ट है का यह शेर दी धाड़ ते मच्छर दी पिंपनाहट विच्छों किस दी तिबरता ज्यादा हुँदियां किन दी हुदियां मच्छर दी पिंपनाहट दी ऑप्शन B है जाड़ आपना कुरेक्ट हो जावेगा मनुक की कन किन्नी range तक दी अवर्थी सुन सकता है वेरी वेरी इंपोर्टन कोशन है गाजि किन्ने range तक दी अवर्थी सुन सकता है V hertz तो लेकि V1000 hertz तक option D है जी डापना correct हो जावेगा V hertz तो कट अवर्थी वाली तोनी नू की के जान्द है आप श्रवन तो नी ओप्ष健 ऑपना कॉरेक्ट हो जावेगा वी किलो हर्ड 도 अधिक ऑवर्ति ऑवर्ति ओना कॉरेक्ट हो जावेगा आँजी, नेक्स्ट कोशन देता है पंज साल तो अधिक अवर्ति तक दी अवर्ति सुन सकतेने पंच साल तो काटों मर्दे बच्चे 25,000 हर्स तक दिया वर्ती सुन सकते ने ओप्षन फर्स्ट है जड़ा पना कुरेक्ट हो जावेगा डैश अव श्रवन तो ने उत्पन कर देने चार ओप्षन देते होने फर्स्ट है गेंडा, सेकंड देता है वेल, थरड़े का जी हाती, तो फोर देता है उत्ते दसे सारे अजी ए तिन्नों जड़े अप्षरवन तो ने उत्पन कर सकते ने तो इस कोशन दा ओप्षन डी है जड़ा पना कुरेक्ट हो जावेगा कुझ जानवर पुचाल आउन तो पहला ही प्रशान हो जान देने क्योंकि पुचाल आउन तो पहला डेश तरांदियां त्रंगां उत्पन कर दे हान पुचाल जड़े आउन तो पहला किस तरांदी त्रंगां उत्पन कर देने अप्षरवन तो नीनू उत्पन कर देने जड़े की कई जानवर सुन साकतेने इसलिए उपरशान हो जम देने तरड़े गजी पोरपोज ते फोर दिता है गेंडा जड़ा प्राशरवन तो नी उत्पन नहीं कर सकता तरड़े जड़ कर्यक्ट्रांसर हो जावेगा ऑप्षण नमबर डी चुखे डेश उत्पन करके कुझे खेड केड़ दे हन हाजी केडी तो नी उत्पन करके प्राशरवन तो नी इसकोशन दा थ जड़ा कर देने अप्षण चुर्ट्रेक्ट हो जावेगा थाड़ेगा एको कार्डियो ग्राफ यानिकी ECG विच बिल्कुल सही इस कोशन दा ओप्शन डी है जड़ा अपना कोरेक्ट हो जावेगा ओप्शन जड़े उत्ते दस्से सारे शरीर दे अंदरोनी अंगा दा पर्तिविं प्राप्त कर लई केडी तरंग दा उप्यों किता जान दा वेरी वेरी इंपोर्टन कोशन हैगा जी शरीर दे अंदरोनी अंगा दी इमेज प्राप्त कर लई अपा प्राश्रवन तवनी दा उप्यों कर देया ओप्शन C है जड़ अपना correct हो जावेगा समुद्धर दी डूगाई पंडूबी दी दूरी दीशा आदी दा पता लोण ले किस दी वर्तो किती जान दी किस दी वर्तो कर दें सुनार दी जिस विच आपकेडी तुनी यूज कर दें प्राश रवन तुनी सो नार विच केड़ी तुनिदा उपयोग गेता जान्दा है हां जी केड़ी तुनिदा उपयोग उन्दा जी प्राश रवन तुनिदा ओप्षन C है जड़ा अपना कॉरेक्ट हो जावेगा चमगादड डेश तुनी दी मदत नाल हनेरे विच भी उड़ सकतेने हंजी केडी तुनी दी मदत नाल प्राश्रवन तुनी दी नाल ओप्शन सी है जड़ा अपना कोरेक्ट हो जावेगा जीरो डिगरी सेल्सियस ते तुनी दी चाल किने हों दिया कोशन फिर तुर रिपीट होगा जी 302 मीटर पर सेकंड या फिर 311 वी लिख्या हो या आ सकता है ओप्शन फर्स्ट है जड़ा अपना कोरेक्ट हो जावेगा तापमान विच वादा करनते तुनी ते की असर होगा तापमान विच वादा करनते तुनी वी वदेगी ओप्शन वी है जड़ा पना करेक्ट हो जावेगा जिस बदार्थ विचpower pem करेक्ट हो जावेगा जद हो तोदोजे मादिया था ताप डह विच विच कोई बदलाव नहीं होनदा आवरती विचिप्छ फ्रिक्वेंसी विच्प बदलाव नहीं होंदा, option C अजड़ा पना correct हो जावेगा, जी next question है गाए, व्यक्तियां दे सवर्त अंतर दी लंबाई किन्नी होंदी है, जी व्यक्तियां दे vocal codes दी लगबग लंबाई किन्नी होंदी है, वी mm, option first अजड़ा पना correct हो जावेगा, येट लिक्यां विचों केड़ी एक कंदी हड़ी नहीं है, very very important question है गाजी, first दिता जी, मुग्दरक जिन्नू केंदरे हमर, second हेगा निहाई, जिन्नू एन्विल केंदरे, थड़ेगा वल्यक जिन्नू स्टैपिज केंदरे, जीड़ी की सिरीर दी सब्तों छोटी हड़ी होंद है, जी, केड़ा पार करदा है, बार इकन, first option जड़ा अपना correct हो जावेगा, कान दे, air drum उते उत्पन कंपन नू amplify करन दा काम कोण करदा है, very very important question है, जदों अपने तोनी कन दे, air drum यानि की पर्दे दे उत्ते पेंदी है, ता उन्नू अगे वदा के, मतलब amplify करन दा काम कोण करदा है, तर तेन हड़ियां हों दियाने, मुद्रक, निहाई, ते वल्यक, option D है जड़ा अपना correct हो जावेगा, एन ते, ए तेन हड़ियां जड़ियां, एन नू amplify करन दा कम कर दे, option D है जड़ा अपना correct हो जावेगा, उत्ते दस से सारे, जदों कोई व्यक्ति रेल्वे स् देखड़ा है, ते दरों गड़ी आ रही है, जदों जिवें जिवें गड़ी अंदे करीब आवेगी, नेड़े आवेगी, ता एक ही महसूस करता है कि यह उन्दी जड़ी फ्रिक्वेंसी है, यह साउंड दी, ओ इंक्रीज हो रही है, ते एक कटना कि देकार होंदी है, डो करेक्ट हो जावेगा, दिन दी तुलना वेचे रात नू तुनी ज़्यादा दूर तक जान दी है, एक किस दा कारूंदा है, अप वरतन दा कारूंदा, ओप्शन डी है जड़ा अपना करेक्ट हो जावेगा, जदों कोई सेनिक टुकड़ी पुल नू पार कर रही है, ता उ अनू कदम ना मिला के चलन लिए, क्यों कहा जान दा है, वेरी वेरी इंपोर्टन कोशन है गा, जदों कोई सेनिक टुकड़ी पुल नू पार कर दिया, ता उन अनू कदम ना मिला के चलन लिए, क्या जान दा है, ता जो की ना होए, अनू नाद ना होए, अनू नाद नू रोकन लेए रेजोनेंस नू रोकन देलेए और अनु कहा जानदा कि तुसी कदम देनाल कदम मिलाके नई चल लगा ओप्षिन फर्स्ट जिड़ा अपना कोरेक्ट हो जावेगा अनुनाद यानिकी रेजोनेंस नू रोकन देले नेक्स कोशन हैं तुनी तरंगाँ नहीं चल सकति दिया फरस्ट हम ठो समाध्यां विछ सेखन दिय तरब माध्यां विछ थरड हम गैंस माध्यां विछ फोर्थ हम खलाव ended तोनी जड़ा बेक्व Ephesam विच नहीं चल सकति दिया ऊप्षन डी है जड़ा अपना कोरेक्ट हो ज ना लाई प्रवरतक स्थाय तो किनिद दूरी ते होना चाए था है अजा किनन दूरी ते होना चाहए जादा है 56 दी दूरी कि का Should The Ground Artist आपणा लींटे करेक्ट हो जावेगा सथाअ शेअद गपर probability ॒त करेक्ट हो सभिभा थे गईंग है तो कोरेक्ट हो जावेगा तुनी हवा विच तेन सो ती मीटर पर सेकंड दी चार नाल चल दी है एक तुनी तरंग दी अवरती दित्ती होई है पांसो पंजा हर्ड तेस तरंग दी लंबाई किन्नी होएगा जी आपां लंबाई पता करनी है तरंग दी लंबाई किन्नी होएगी फोर्मुला की हैगा जी तोनी दा वेग दा वी इस इकल टू एफ इंटू लेमडा लेमडा हुन दी जी त्रंग लंबाई त्रंग लंबाई आपां काड़नी हैं तान लेमडा नो एक पासे ले आवाँगे एस तरहां करके कड़ाँगे तां किन आ आजेगा जी 0.6 मीटर जी 30 पांसो पंजाब जाथ आपां नों कटांगे तेन बटा पंजा आजेगा फिर न दुबार तो कटांगे जी तब 0.5 ची का ती 0.6 मीटर जीड़ा अपना अंसर आजेगा ओप्शन नमबर सी एक ट्यूनिंग फोर्क दी आवर्ती दिती हुए 400 हर्ट्स ते एस दा आवर्तका आवर्तकाल दा अपना फोर्मुला पता होना जाएदा की होंदा जी आवर्तकाल दा टी इक बटा फ्रिक्वेंसी फ्रिक्वेंसी की नित्यों होई है 400 हर्ट्स तो एक बटा 400 वापा जेदों कटांगे अपना जीड़ा अंसर आजवेगा 0.0025 सेक्ड ऑप्शन फर्स्ट जी अपना कोरेक्ट हो जावेगा जी आज़े दा लास्ट कोशन हेगा इट्स जीके गुर्जी दे वीडियो नो वेखन वाले पवन कमार दे अंसार प्रकाश दी तरह तोनी भी प्रवर्तन दे नीमा दी पालना कर दी है की तुसे इस गल्त हों सेमत हो जी ता इस कोशन दा कोरे वीडियो नो जुरूर लाइक करे हो जी ते ज्यादा तो ज्यादा वीडियो नो शेयर करे हो जी वीडियो नो ज्यादा तो ज्यादा अपने दोस्तां देना वर्ट से फेस्बुक इंस्टाग्राम जित्ती भी तुसी शेयर कर सकते हो ज्यादा तो ज्यादा शेयर करे हो जी तुसी आज दी वीडियो दी PDF टाउनलोड करना चांदे हो तो ओ तौनू साधे टेलिग्राम चैनल ते मिलजेगी साधा टेलिग्राम चैनल हेगा जी एड़ दिरेट इट्स जीके गुर जी एक बार फिर तो रिपीट कर दा है जेकर तौनू आज दी वीडियो चे MCQ जी समझे ना आई होए ता तुसे उस्तो पहला साउंड चैप्टर दा कॉंसेप्ट जीड़ा क्लियर करना है उस दा लिंक तौनू डिस्क्रिप्शन बोक्स चे मिल जेगा तुसी सब तो पहला वो वीडियो वेखने है तो उस तो बाद उसी MCQ वाली वीडियो वेखने है जी अजी मि मिल दियान नेक्स्ट वीडियो चे ओदों तक दिलाई टेक केर